Hello everyone, welcome to Nayra Study hub. आप सब कैसे हैं? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो प्रीपोजिशन है, क्योंकि पिछले वीडियो में भी प्रीपोजिशन को कंप्लीट किया, उसके कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पॉइंट थे उनको लेकर आई थी। आज भी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम में आने वाले हैं और बार-बार पूछे जाते हैं इसी तरह के प्रीपोजिशंस, तो उनको कंप्लीट करेंगे। मुझे लगा कि आप लोगों को ये क्लास देनी चाहिए क्योंकि इससे प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आपके जो मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो भी आपके हो जाएंगे, ठीक है ना। तो चलते हैं आज की सीरीज़ का फर्स्ट नंबर देखते हैं। उससे पहले समझ लेते हैं प्रीपोजिशन, और पहले वीडियो में भी हमने समझा प्रीपोजिशन आखिर कहते किसको हैं। तो प्री का मतलब क्या होता है? तो प्री जो हो जाता है उसका मतलब होता है पहले, ठीक है ना। प्री का मतलब पहले होता है। और पोजीशन का मतलब क्या होता है? तो पोजीशन का मतलब हो जाता है स्थिति। तो इस तरह जो पहले की स्थिति होती है वो होता है प्रीपोजिशन। इसमें क्या कह-, कहते हैं, इसमें क्या करते हैं कि जो नाउन होता है, जैसे a noun is the name of person, place और थिंग्स, यानी जो संज्ञा है और संज्ञा की जगह पे जो सर्वनाम है यानी प्रोनाउन है उसको यूज करते हैं। जैसे किसी का नाम यूज किया तो क्या है, तो, अ, जो संज्ञा हो गई। और जब नाम की जगह पे जैसे कोई लड़की है तो she use किया, लड़का है तो ही यूज किया, तो वो क्या हो जाता है, वो प्रोनाउन हो जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि pronouns are used in place of noun, noun यानी संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं। उन्हें क्या कहते हैं, तो उन्हें प्रोनाउन कहते हैं। और इन्हीं जब शब्दों को लिखने से पहले हम क्या करते हैं, हम जैसे इन है, एट है, अबाउट, our, with, ये सब यूज करते हैं। तो ये क्या है, ये प्रीपोजिशन है और ये बहुत सारे होते हैं। लेकिन एक चीज़ बता देती हूँ, जैसे आपके प्रीपोजिशन है तो कुछ ही में कंप्लीट हो जाता है, जैसे का, की, से, ने, पर, इतने में, और कंफ्यूजन भी नहीं होती है। लेकिन इंग्लिश में क्या होता है, थोड़ी सी कंफ्यूजन कहीं ना कहीं पर रहती है। उसी, अ, डाउट्स को तो क्लियर करेंगे ना, जहाँ पे कंफ्यूजन रहती है उसी कंफ्यूजन को दूर करेंगे। जैसे आपका ऑन हो जाता है तो ऑन का मतलब क्या होता है, ऑन मतलब भी ऊपर होता है, पर, है ना, और एट मतलब भी पर होता है। अब बड़ी कंफ्यूजन होती है कि आखिर पर तो दोनों का मतलब है, लेकिन कहाँ पे ऑन का यूज करें और कहाँ पर एट का यूज करें। अब कहीं कहीं पर आप देख लें एट है, एट का मतलब भी में होता है, क्या होता है, तो एट का मतलब भी में होता है और इन का मतलब भी में होता है। लेकिन अब इसमें कंफ्यूजन है कि कहाँ पे इनका यूज करें। तो यही सब डाउट्स को क्लियर करेंगे और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके पॉइंट्स हैं उनको देखेंगे। तो चलते हैं, देखते हैं आज की सीरीज का जो फर्स्ट नंबर हो जाता है, ही डाइड कॉलरा, यानी क्या है, कॉलरा से उसकी मृत्यु हुई। अब किसी बीमारी से कोई मरता है तो क्या उसमें यूज करेंगे, उसमें यूज, अ, करेंगे ऑफ का, यानी कोई जैसे कॉलरा से मर गया, कोई डायरिया से मर गया या और भी कोई बीमारी है उससे कोई मर गया, तो मतलब वहाँ पे ऑफ का यूज़ करेंगे। उसके बाद आपको हो जाता है Rajan was certain dot dot his success. अब क्या है, राजन सर्टेन यानी निश्चित था, क्या था तो निश्चित था। अब निश्चित है तो उसके साथ में क्या यूज करेंगे, तो ऑफ का यूज करेंगे। जहां पे निश्चितता हो वहां पे ऑफ का यूज होगा, यानी Rajan was certain of his success. अब यहाँ पे देख लिया, don't afraid dot dot anything, किसी चीज से मत घबराओ, ठीक है। जहां पे घबराने की बात आए वहां पे क्या यूज होता है, वहां पर भी ऑफ का यूज होता है। Don't afraid anything. Be aware dot dot pick pictures, यानी बी अवेयर ऑफ, अवेयर मतलब सावधान, अवेयर मतलब क्या होता है तो सावधान होता है, ठीक है ना। तो कभी किसी चीज से सावधान रहने की बात आए तो क्या करेंगे, तो तब भी ऑफ का ही यूज करेंगे। अब आपको पता है कि अवेयर मीन्स क्या होता है, तो सावधान होता है। अब जब अवेयर आ गया तो वहां पर ऑफ का यूज करेंगे। Shyam comes dot dot me, Shyam comes, अब आप ऐसे बोलते हैं ना, Shyam comes to me, to me, तो यहाँ पे क्या यूज करेंगे, तो टू का यूज करेंगे। उसके बाद है she is married dot dot Ramesh, यानी शी का मतलब क्या होता है, वह, यानी लड़की है, ठीक है ना। तो शी इज मैरिड, उसने शादी की, किससे की, तो रमेश से की। अब कोई लड़की किसी लड़के से शादी कर रही है, क्योंकि कंडीशन होती है ना, तो क्या है यहाँ पे किसका यूज होगा, तो यहाँ पे टू का यूज होगा, क्योंकि जो लड़की थी उसने रमेश के साथ शादी की, यानी कि टू का यूज करेंगे। Will you agree dot dot my proposal, यानी किसी प्रपोजल से सहमति लेनी होगी तो किसका यूज करेंगे, तो टू का यूज करेंगे। यानी will you agree my proposal, यानी प्रपोजल के साथ सहमति है तो टू का use. They will complain dot dot your father, they will complain, अब यहाँ पे है कंप्लेन के साथ टू, यानी टू क्यों लगेगा, यहाँ पे भी देख लें। तो जैसे किसी ने शिकायत, यानी कहा कि कंप्लेन के साथ टू शिकायत कर देंगे, किससे कर देंगे, तो पिता से, पिताजी से क्या कर देंगे, तो शिकायत कर देंगे। They will complain dot dot your father, यानी मैं क्या करूंगा, यानी या तो वे, यहाँ पे दे है तो वे, वो क्या करेंगे, पिताजी से शिकायत कर देंगे। तो यहाँ पे किसका यूज होगा, तो यहाँ पर टू का यूज होगा। कंप्लेन की जाएगी तो टू का यूज होगा, ठीक है ना।
अगर सीधे उस पर्सन से बोला जाए कि तुम्हारी कंप्लेंट कर दूंगा या कर दूंगी तो अगेंस्ट आता है। अगेंस्ट कहाँ पे आता है? जैसे डायरेक्ट उसकी अगर उससे कहा जाए और ऐसे कहा जाए कि उसकी शिकायत, मतलब उसकी शिकायत उसकी कोई पर्सन है तो उसकी शिकायत उसके पिताजी से कर देंगे, तो आप किसी और पर्सन से कह रहे हैं, उस पर्सन से नहीं कह रहे हैं जिसकी शिकायत करनी है, तब वहाँ पे टू का यूज़ होगा। लेकिन उसी पर्सन से कहो कि मैं तुम्हारी शिकायत कर दूंगा तुम्हारे पिताजी से, तब वहाँ पे क्या होगा? तब वहाँ पे अगेंस्ट होगा। यह देख लें, अगेंस्ट होगा, अगेंस्ट। उसके बाद चलते हैं next, we pray dot dot God everything. यहाँ पे वी प्रे टू किसका यूज करेंगे? तो वी प्रे टू, टू का यूज करेंगे। क्यों? हमें ईश्वर की प्रार्थना प्रतिदिन करनी चाहिए, तो जब प्रतिदिन करनी चाहिए तो टू का यूज होगा, है ना। Sarla prefers coffee dot dot tea. अब इस तरह का जो पिछली वीडियो में है उसमें भी ये देखा था, यहाँ पे भी समझ लेते हैं क्या कह रही है सरला जो है उसको क्या है, कॉफ़ी अधिक पसंद है। किसकी अपेक्षा? तो चाय की अपेक्षा कॉफ़ी ज़्यादा पसंद है। अब कोई चीज़ ज़्यादा पसंद हो तो उसमें क्या लगाएंगे? तो Sarla prefers coffee to tea, तो यहाँ पे टू का यूज़ होगा। अब देखिए कई सेंटेंस में टू का यूज़ हुआ है, तो आप समझिएगा कि कहाँ कहाँ पर टू का यूज़ हुआ है और कहाँ कहाँ पर ऑफ का यूज़ हुआ है। और इसी तरह के जो एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं आपके, तो इसी तरह से आते हैं। तो आप इसको देखिए, एक बार वीडियो देखिए, नहीं समझ आता है तो आप नोट्स बना लें, फिर नहीं समझ आता तो दोबारा आप रिपीट करें वीडियो को, फिर से देखें, प्लस आप लोग रिवीजन करते चलें तो चीज़ें समझ में आ जाएंगी। आपका नेक्स्ट है दिस रोड लोड्स आगरा, यानी क्या कह रहे हैं कि ये सड़क आगरा को जाती है। अब क्या है, क्या सड़क खुद चलकर आगरा चली जाती है? ऐसा तो नहीं है। ये है कि जहाँ से स्टार्ट होती है वहाँ उसको कोई साधन, उसको मतलब जो कोई बंदा है, कोई जाना चाहता है तो क्या होता है कि कोई साधन लेके जाता है, लेकिन वो रोड वहाँ तक फैली है, यानी कि वहाँ तक जाती है, लेकिन वो खुद चलकर नहीं गई है, वो जुड़ी हुई है, है ना, यही चीज़ तो होती है। तो यहाँ पे किसका यूज होगा? तो this road leads to Agra, यहाँ पे भी टू का यूज होगा। उसके बाद है the thief escape dot dot jail, यानी क्या कह रहे हैं कि एस्केप मतलब बच निकलना, भाग निकलना, भाग जाना। अब यहाँ पे फ्रॉम का यूज होगा।
His new free dot dot pain, अब वो दर्द से फ्री है, यानी अब उसे दर्द नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे क्या यूज करेंगे, फ्री फ्रॉम पेन, किसी दर्द से फ्री है। और जैसे I am suffering from fever, आप जब एप्लीकेशन लिखते हो तो उसमें होता नहीं सफरिंग फ्रॉम फीवर, तो यहाँ पे फ्रॉम यानी सफर, सफर, सफर होना, ग्रसित होना, किसी चीज़ से ग्रसित होना, उसके साथ फ्रॉम का यूज होता है। इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, यानी कि ये पूरा सेशन इंपॉर्टेंट ही है, लेकिन कुछ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं ना, तो देखिएगा, इसको समझ लीजिएगा। My best teacher has retired dot service, यानी क्या कह रहे हैं कि सेवा से मुक्त होना। रिटायर्ड, रिटायर्ड मतलब क्या होता है कि सेवा से मुक्त होना, है ना। तो my best teacher has retired dot dot service, my best teacher has retired from service, किससे, तो फ्रॉम सर्विस से, मतलब सर्विस से रिटायर्ड हुए हैं ना। They will finish the work, वो अपना काम समाप्त कर, कर लेंगे, है ना। तो संडे तक, कब तक कर लेंगे, तो संडे तक, बाई संडे। यहाँ पे किसका यूज होगा, तो बाई का यूज करेंगे। टुमारो, ये सब होता है ना, तो यानी कि ये किसमें चला गया, फ्यूचर में, तो संडे तक वो वर्क अपना कंप्लीट कर लेंगे, यानी कि by Sunday. We shall go, go there bus, अब यहाँ पे क्या है, we shall go there by bus, किसी चीज से जाना, by bus, by train, by rickshaw, है ना, तो यहाँ पे बाई का यूज होगा। India won the match dot dot fifty runs, India match जीत गई पचास रनों से, इसका मतलब यहाँ पे बाई का यूज होगा। नेक्स्ट चलते हैं, I will wait dot dot you, यानी किसी का इंतजार करना होता है तो यहाँ पे क्या है, इंतजार किया जा रहा है। I will wait dot dot you, यानी तुम्हारा, तुम्हारा इंतजार मैं कर रहा हूँ, मैं कर रही हूँ, है ना। तो I will wait for you, किसी का इंतजार करना यानी फॉर you, तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ। This place is famous dot dot learning, this place is famous for learning, किसी चीज़ के लिए मशहूर है तो फॉर का यूज करेंगे। अब क्या कह रहे हैं कि ये प्लेस किसके लिए मशहूर है, तो this place is famous for learning, तो यहाँ पे फॉर लगेगा। Raghav was superior dot dot the exam, यानी क्या कह रहे हैं, यहाँ पे आपका होगा प्रिफर। यहाँ पे देख लेते हैं, समझ लेते हैं। Raghav was prepare dot dot the exam, Raghav was prepare for the exam, यहाँ पे किसका यूज होगा, तो फॉर का यूज होगा। प्रिफर के लिए, प्रिपेयर के लिए फॉर का यूज होता है। उसके बाद है are you ready, are you ready dot dot the examination, तो are you ready for the examination किसका यूज होगा, तो फॉर का यूज होगा।
इस तरह से आप लोग, आई होप आप लोगों को बहुत अच्छे से चीज़ें समझ में आई होंगी। कहीं पे कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम उसका रिप्लाई ज़रूर से ज़रूर देंगे। और अगर आपको सेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें, और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कोई भी नोटिफिकेशन हो वो आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखें और अच्छे से पढ़ाई करते रहें। Thank you.